एलो एवरिवन सो गाइज में आपके साथ निया प्रोडेक्ट लेके आई हूँ जो की है विल्सी नेच्रल साइंस इंस्टा गलो डायमंड बिलीच शो इसके बार में जान लेते हैं सो गाइज इसकी नेट क्वांट्विटी है 60 ग्राम इसकी प्राइज 160 रुपीज और इसे म अपन करके दिखाऊंगी आपके साथ इस्टेवाई इस्टेव करके दिखाऊंगी अगर आप हर इस्टेव को फोलो करोगे तो आपके हैस के हैर गॉल्ड भी हो जाएंगे और अच्छा गलो भी आ जाएगा तो गाइस देख लेते हैं यहां पर इसमें यह एक बिलीच क्री कर मताइस करते हैं दीना में यह सकते दोर बीच्टर आपवर्डर क्या लाध जाता ही मास्क αट तरह नैक्स्ट यह परिव्यक्र नेक्स परने में इस से पर अपने पैस ऑप लाई करते हैं अथि मसाज करते हैं नेक्स्ट यह पावर एक्टिवेटर दिया है हमें हमें दो एक्टिवेक्टर पावडर मिल जाते हैं हमें यहां पर साथ ही यह हमें दिया गया है इसमें सब निर्थेश किया किया है इस्टेफ भाई इस्टेफ गाई जब भी आप लिच करें तो इससे पहले अच्छे से आमें फट लेना है गाई जी यह वेल सेसी के फोर बिलीच है यहां पर यह सब कुछ मैंसन किया गया है हमें इस्टेफ भाई इस्टेफ हर एक चीज को अच्छे से पड़ लेना है इसकी बाद इसमें यह एक इसपेशला दिया गया है तो गाईज अब देख लेते हैं मैंने यहां पर यह एक गिलास बाउल लिया है जिसमें बिलीच मिक्स करके अब मैं यहां बिलीच करीम और पाव्डर एक्टिवस्टर को मिक्स करके बनाने वाले हूं चेहरे पे अपलाई करने के लिए तो सबसे पहले मैं यहां क्रीम निकाल रही हूं मैं अपने चेहरे और नेक पर अपलाई करने वाली हूं उस हिसाब से निकाल लूँगी आप अपने नीड के हिसाब से क्रीम ले सकते हैं अब इसको अच्छे से बंद कर देंगे यहां मैंने बंद कर दिया है इसको अच्छे से अब इसमें हम पाउडर मिक्स कर लेंगे गाई हमें पाउडर की क्वांट्यूटी बहुत ही कम नेनी होती है आप देख सकते हैं मैंने कितना पाउडर लिया है अगर आप ज्यादा पाउडर डाल लेंगे ब्लीच में और अपनी चेहरे पर जब इसे अपलाई करेंगे तो हो सकता है चेहरे कोई भी रैटनेस हो जाए या कोई भी टाइप की इरिटेशन हो सकती है तो इन दोनों को डालन करने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेना है कभी-कभी पाउडर के पार्टिकल से वह अच्छे से मिक्स नहीं होते हैं तो इस बात का हमें ध्यान रखना और इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेना है कि एंड में आपको एक बात बोना चाहूंगी कि आप कोई भी प्रो अब मैं यहां पर ब्लीच अपलाई करने वाली हूं सबसे पहले अपने बालों को अच्छे से बांद लूँगी ब्लीच करने से पहले अपने चेरों को बोश कर ले अब मैं यहां पर प्री ब्लीच यूज़ करने वाली हूं कि इसे मैंने अपने हाथ पे निखा लिया अब इसको में अपने फेस और नेक पर अप्लाई कुरूंगी सर्कुलन मोज़न में हाथ जहाते हुए इसको अपने फैस पर अप्लाई कर लेना है कि इसको अपनी आज से दूर ही रखना है कि मैं इसे अच्छी से अपनी इसकी में ब्लेंड कर लिया है कि देख सकते हैं अब में लूँगी ये क्रेम एंड आलसो गाइज अगर आपके इसकी बहुत ही सुपन ड्राई या बहुत ही ज्यादा सेंसिटिव है तो हो सकता है इसे आप अप्लाई करेंगे तो एक हलकी सी इचिंग हो और ये हलकी सी इचिंग होना नोर्मल है और अगर आपके फेस पर कोई भी पिंपल या एक्निय हो तो उस पर आप ब्लीच नहीं लगाएंगे हमें लिप्स और आइज के आसपास नहीं लगाना है इसे और आइब्रो के आसपास भी नहीं लगाना है जितना मैंने डिस्टेंस छोड़ा है उसे साब से आप छोड़ना है इस तरह से अपने फुरी फेस को ब्लीच से कवर कर लेना है गाइज आप यहां पर ब्रैस भी ले सकते हैं या इस पर चुला भी ले सकते हैं बट मैं यहां पर फिंगर से ही करूंगी अब मैं अपने फोरेड पर इसे अपलाई कर रहे हूं अपने बालों को दूरी रखे बिलीच से नहीं तो ब्राउन हो सकते हैं अगर आपको ज्यादा इरिटेशन हो तो इसे आप तुरंत रिमूब कर सकते हैं अगर आपको ज्यादा इरिटेशन हो रहे हैं तो इसे आप तुरंत रिमूब कर सकते हैं अब में अपनी पूरी नेक पे इसको अच्छे से अपलाई कर लूँगी अगर आपकी डश्की स्कीन है तो आप इसे 10 मिंट के लिए रखेंगे अगर आप इसे 15 मिंट के लिए रख सकते हैं अब में यहां पर पूरे 15 मिंट रखोंगे यहां पर मेरे मेरे बिलीज पूरी लग चुके अब मेरे फुरे 15 मिंट फुरे हो चुके है आपको डायरेट इसे वास नहीं करना है किसी भी रुमाल या टीशू पेपर से अच्छे से रिमूब कर लेना है अम यहां पर इसको बहुत हलके हाँ से रिमूब कर रही हूं गाइज हमें अच्छे से पूरे फैस को किलियन कर लेना है अच्छे से रिमूब होने वाली है अगर मेरा वीडियो अच्छा लागा हो आपके लिए हेल्फूल रहा हो तो मेरे प्लीज मेरे वीडियो को कमेंट सेट जरूर करना साथ मेरे वीडियो को लाइक करना यहां पर मैंने फैस वोस कर लिया है अब इसको अच्छे से पोंच लेना है टाउल की हेल्फ से और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है मेरे फैस के हैर ब्राउन हो चुके हैं मैं यहां पर पोस्ट ब्लीच पैक यूज नहीं करूँगी इसके बाद में फैसल करने वाली हूँ सो गाइज मिलते नेक्स्ट वीडियो में बाई